दोस्तों, Time Stope Network है, उसका मेन नेट 10 अक्टूबर को लॉन्च करने को कहा था, तो उसकी अपडेट इस video में ले लेते हैं। और साथ में इसका वाइट पेपर भी इन्होंने क्लियरली बता दिया है, RoadMap भी बता दिया है और साथ में इसका लिस्टिंग कब होगा और कितनी प्राइस पर होगा वो सब भी इन्होंने बता दिया है। और इसका आईसीओ भी लॉन्च होने वाला है तो उसका भी पूरा शेड्यूल बना दिया है। और इसमें जो कोई भी अकाउंट बनाते हैं तो कब तक अकाउंट बनाएंगे और आपकी जो केवाईसी करनी है तो केवाईसी की लास्ट डेट कौन सी होगी वो भी इन्होंने बता दिया है। तो उस डेट के बाद आपकी केवाईसी नहीं होगी, ठीक है। तो दोस्तों सारी डिटेल हम इस video में स्टेप बाय स्टेप लेने वाले हैं, तो video में एंड तक ज़रूर से बने रहना, आपको सारी इन्फॉर्मेशन अच्छे से मिल जाएगी। सबसे पहले ये Time Stope Network है, तो इसमें जो हमारे पुराने फ्रेंड्स है हमने बहुत पहले से ज्वाइन किया था और अच्छी खासी माइनिंग भी कर रही हैं। तो जब ये नेटवर्क मार्केट में आया था तभी मैंने आपको बता दिया था ये भी स्ट्रॉन्ग है और ये लोग कुछ यूनिक करके बताएंगे। तो दोस्तों ये लोग जो कुछ भी कर रहे हैं वो बहुत ही यूनिक होने वाला है। मैंने इनका पूरा वाइट पेपर पढ़ा है और RoadMap भी पढ़ा है, तो ये लोग अच्छा खासा डेवलपमेंट कर रहे हैं और इनकी प्लानिंग भी बहुत ही अच्छी है, ठीक है। तो ये भी अच्छा खासा मार्केट में परफॉर्मेंस दिखाएगा। तो सबसे पहली बात कि अगर आप नए हो, इसको ज्वाइन करना चाहते हो तो ज्वाइन कर सकते हो। इन्होंने ऐसा कहा था कि 10 अक्टूबर के बाद अगर कोई यहाँ पर ज्वाइन करेगा तो उसका अकाउंट ओपन नहीं हो पाएगा। तो अगर आप नए हो, यहाँ पर ज्वाइन करना चाहो तो कर सकते हो और देख सकते हो यहाँ पर आपका अकाउंट ओपन होता है, माइनिंग स्टार्ट होती है। यहाँ पर सबसे टॉप पर आपकी माइनिंग शो होगी। अगर हो तो अच्छा है, आप यहाँ पर अकाउंट बनाकर माइनिंग कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। ये सबसे पहली बात। और दूसरी बात है कि यहाँ पर केवाईसी करनी होगी, तो केवाईसी की लास्ट डेट थर्टी फर्स्ट दिसंबर है। इकतीस दिसंबर तक आप यहाँ पर केवाईसी कर सकते हो। तो केवाईसी के लिए भी इन्होंने कंडीशन रखी है, तो वो कंडीशन लेफ्ट हैंड साइड सबसे टॉप पर थ्री लाइन है, वहाँ पर क्लिक कर लेना और फिर यहाँ पर अबाउट केवाईसी वाला ऑप्शन है उस पर क्लिक करोगे तो आपको केवाईसी की कंडीशन मालूम पड़ जाएगी, ठीक है। यहाँ पर स्टिकर कलेक्ट करते रहना है, तो ये फोर्थ वाला ऑप्शन है, यहाँ से रोज़ाना स्टिकर को कलेक्ट करना होगा। और साथ में सबसे लास्ट वाला ऑप्शन है तो यहाँ से आपको डायमंड भी गेन करना होगा। तो ये दोनों कंप्लीट हो जाएंगे, उसके बाद आप केवाईसी कर सकोगे, ठीक है। तो चलो अब जो इसकी अपडेट है उसको डिटेल में कवर कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना, बाजू में बेल आइकन आएगा उसको भी ऑल पर सेट कर देना, video को भी ज़रूर से लाइक कर देना, ठीक है। और video अच्छी लगे तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करना और video में आखिर तक ज़रूर से बने रहना, जिससे आपको अच्छे से अपडेट मालूम हो जाए। दोस्तों अब सबसे पहली बात याद रख लेना, हमारा Time Stope Network था वो बीटा नेटवर्क था। तो जैसे ही 10 अक्टूबर से इसका मेन नेट लॉन्च हुआ है तो इसका नाम चेंज होकर मोजेक नेटवर्क हो चुका है, ठीक है। तो हमारा Time Stope Network बीटा था, उसका नेम चेंज करके मोजेक नेटवर्क इन्होंने कर दिया है। और एक मज़ेदार बात, Time Stope Network वो अपनी ओन ब्लॉकचेन ला रही हैं, उनकी ब्लॉकचेन का नाम फी ब्लॉकचेन रहेगा, ठीक है, एफ डबल ई, इसको मैं फी कहता हूँ, ठीक है। तो जैसे इनका दावा है वो यहाँ पर देख लो, इन्होंने आईसीओ रखा है, इनिशियल कॉइन ऑफरिंग। तो वहाँ पर जो लोग इन्वेस्टमेंट करेंगे तो इनका जो गोल है वो अचीव हो जाएगा, तो ये लोग इथेरियम की जो प्राइस है उसको सरपास कर देंगे। यहाँ पर क्लियरली बता दिया है। If it achieve the hard cap beyond the soft cap of the ICO, Mosaic will confidently establish itself as a proud native Korean mainnet that surpasses Ethereum. तो इन्होंने जो सॉफ्ट कैप और हार्ड कैप रखा है, अगर वो कंप्लीट हो गया तो मोज़ेक की जो ब्लॉकचेन है उसका मेन नेट है, जिसको हम फ्री नेटवर्क कहते हैं, वो इथेरियम को सरपास कर देगा। यहाँ पर इन्होंने क्लियरली बता दिया है, ठीक है। तो इसका मेन जो है वो आईसीओ यानी इनिशियल कॉइन ऑफरिंग रहेगा, जिसको हम प्री सेल भी कहते हैं। और एक मज़ेदार बात, जो लोग यहाँ पर आईसीओ में पार्टिसिपेट करेंगे उनको बहुत सारे बेनिफिट होने वाले हैं। यहाँ पर सारे बेनिफिट इन्होंने बता दिए, ठीक है। तो आप यहाँ से पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो। दोस्तों कल 10 अक्टूबर था, यहाँ पर टॉपर देख लो, 10 अक्टूबर से हो रहा है। तो ये 10 अक्टूबर के इनकी ऑफिशियल अपडेट है, एक्सटर्नल टीम ने कह दिया है, ठीक है। इनके जो 40 बिलियन फी कॉइन है वो इन्होंने डिस्ट्रीब्यूट कर दिए हैं। We notified you that all work on the mainnet has been completed on October tenth twenty twenty two. तो 10 अक्टूबर को इसका मेन नेट लॉन्च हो चुका है, ठीक है। और जो फी टोकन है यानी इसकी ब्लॉकचेन है उसकी ओन टोकन फी टोकन रहेगी, यानी इसका कॉइन है फी कॉइन, तो उसकी टोटल सप्लाई 40 बिलियन टोकन की रहेगी, ठीक है। और ये वाला एड्रेस दिया है, यहाँ पर इन्होंने डिस्ट्रीब्यूशन कर दिया है। तो इस वाले वॉलेट से ये चार वॉलेट है, यहाँ पर इन्होंने डिस्ट्रीब्यूशन कर दिया है। वो क्यों किया है? क्योंकि ये चार वॉलेट है वो नोड को रन कर सके। नोड को रन करने के लिए वहाँ पर फ़ी टोकन यानी फ़ी कॉइन है उसका होना ज़रूरी है। तो ये चार नोड है ये स्टार्ट हो चुके हैं, ठीक है दोस्तों। तो एक मेन बात है, इसकी ब्लॉकचेन है वो रन करना स्टार्ट हो चुकी है और जो चार नोड है वो भी इन्होंने रन करना स्टार्ट कर दी है। तो सब कुछ सही से काम करने लगा है, यहाँ पर इन्होंने क्लियरली बता दिया है, ठीक है दोस्तों। अब ये मोज़ेक है उसका वाइट पेपर है, इसका लोगो भी आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। इस तरीके का लोगो रहेगा, ये मोज़ेक है तो इसका वाइट पेपर है, उसमें जो मोटी मोटी बातें हैं वो आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहली बात, 1.5 मिलियन यूजर्स है वो टाइम स्टॉपिक की एप्लीकेशन है उसको यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर 1.5 मिलियन एक्टिव यूजर्स है। अब एक और मेन बात वो भी देख लो, in addition new witness will not be register after October tenth. यहाँ पर देख लो, 10 अक्टूबर के बाद कोई नया रेफर होगा यानी नया बंदा इस एप्लीकेशन को ज्वाइन नहीं कर पाएगा। तो इन्होंने यहाँ पर कहा है अगर आप ज्वाइन करना चाहो तो कर सकते हो, फिर देख लेना आपकी माइनिंग होती है या नहीं होती है। अगर ना हो तो समझ लेना अब के बाद कोई भी यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो ये पहली बात रही है। अब दूसरी बात, after December thirty first twenty twenty two user will no longer be able to submit K Y C, ठीक है। तो 31 दिसंबर 2022 के बाद कोई भी यहाँ पर के वाई सी नहीं कर पाएगा। तो ये दो बातें मेन है, इसको याद रख लेना। आपकी के वाई सी अभी तक नहीं हुई है तो जल्द से जल्द उसको कंप्लीट कर लेना। थर्टी फर्स्ट दिसंबर लास्ट डेट है।
दोस्तों, अब यहाँ से एक और बात पता चली है, when exchanging the exchange fee is fix and three time can be converted to one fee in both. ठीक है, यहाँ पर देख लो। तो हम जो टाइम टोकन में कन्वर्ट करेंगे हमारे सारे टोकन को, तो टाइम टोकन से फ़ी टोकन में हमको कन्वर्ट करना होगा, तो वहाँ पर तीन टाइम टोकन के बराबर में एक फ़ी टाइम टोकन मिलेगा। ठीक है, तो ये फ़ी कॉइन है, इसके ओन ब्लॉकचेन है, तो ये कॉइन रहेगा। तो हमारी जो तीन टाइम टोकन होगी उसको एक फ़ी कॉइन में कन्वर्ट कर सकेंगे, यहाँ पर इन्होंने बता दिया है। तो दोस्तों, मैंने आगे जैसे बताया इनका आईसीओ आने वाला है। तो आईसीओ का प्लान है, देख लो, सॉफ्ट कैप में इन्होंने पाँच लाख डॉलर का रखा है। ठीक है, तो पाँच लाख डॉलर सॉफ्ट कैप है। फिर hard cap four million dollar, ये भी बहुत ही ज़्यादा है। तो प्राइवेट नेटवर्क ने तो फिफ्टी सिक्स मिलियन डॉलर का रखा था, वो भी कंप्लीट होने वाला है। ठीक है, और वो भी बहुत ही जल्द लिस्ट होगा, अगले बस कुछ दिनों का ही वक्त बचा है, उसके बाद वो भी लिस्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर तो बहुत ही कम है, फाइव मिलियन डॉलर का है, और यहाँ से सॉफ्ट कैप है वो पाँच लाख डॉलर का है। ठीक है, तो ये तो आसानी से कंप्लीट हो जाएगा। और अगर आप आईसीओ में पार्टिसिपेट करोगे तो एक यूएसडीटी के बदले में seven six nine point two three fee coin है वो मिलेंगे। इसकी टोटल सप्लाई फोर्टी बिलियन टोकन की है। ठीक है दोस्तों, अब इनका आईसीओ कब लाइव होने वाला है वो भी देख लो, नवंबर एक 2022 से लेकर दिसंबर इकतीस 2022 तक रहेगा। ठीक है, ये टाइम पीरियड याद रख लेना। तो इन्होंने ये कहा है कि अगर ये टाइम पीरियड में इनका आईसीओ है वो कंप्लीट हो जाएगा, यानी पाँच लाख डॉलर सॉफ्ट कैप और चार million dollar hard cap complete हो जाएगा, तो ये लोग अप्रैल या फिर जून 2023 में ये जो टोकन है उसका लिस्टिंग कर देंगे, यानी टाइम स्टोपे टोकन है और ये फ़ी कॉइन है, इन दोनों का एक्सचेंज पर लिस्टिंग कर देंगे। ठीक है दोस्तों, तो इस तरीके से इन्होंने अपना प्लान रखा है। तो ये 2023 में लिस्ट हो जाएगा, इसकी फुल पॉसिबिलिटी है। तो दोस्तों, हमारा टाइम टोकन है और ये फ़ी कॉइन है वो दोनों 2023 के दूसरे क्वार्टर में लिस्ट हो जाएंगे, इसकी भी फुल पॉसिबिलिटी है। और यहाँ पर भी पूरा RoadMap है, यहाँ पर देख लो क्वार्टर फोर 2022। और दोस्तों क्वार्टर टू 2023 में क्या कहा है, listed on several exchanges listed in the coin market cap top 50। Coin market cap पर टॉप 50 एक्सचेंजेस है, उनमें से बहुत सारे एक्सचेंजेस पर क्वार्टर टू 2023 में टाइम टोकन है और फी कॉइन है उसको लिस्ट कर देंगे। यहाँ पर क्लियर बता दिया है, listed on several exchanges listed in the coin market cap top 50। तो टॉप 50 वाले एक्सचेंजेस पर ये लोग लिस्ट करेंगे। ठीक है, और listed on the Korean currency exchange among the top five exchanges in Korea. तो कोरिया के टॉप फाइव एक्सचेंजेस है वहाँ पर भी ये लोग लिस्ट कर देंगे। ठीक है दोस्तों, तो क्वार्टर टू 2023 में इसका लिस्टिंग हो जाएगा, क्लियरली इन्होंने बता दिया है। ठीक है, तो आपके पास माइनिंग का अच्छा खासा मौका है, अच्छे खासे टोकन यहाँ से ग्रैब कर सकते हो। और यहाँ पर भी है, तो ये वाला फोटो भी मैंने आपको टेलीग्राम की चैनल है वहाँ पर परसों शेयर कर दिया था, तो आप टेलीग्राम पर भी एक्टिव रहना, वहाँ पर भी ये सब डिटेल आपको मिलती रहेगी। ठीक है, video बनाने में थोड़ा टाइम लगता है, इसलिए आपको ये अपडेट यूट्यूब पर बाद में मिलती है। सबसे पहले आपको टेलीग्राम की चैनल है वहाँ पर मिल जाती है। ठीक है दोस्तों, तो इस तरीके से इन्होंने अपना RoadMap और सब कुछ रखा है। तो दोस्तों ये वाइट पेपर इन्होंने सिक्स अक्टूबर को लॉन्च कर दिया था। ठीक है, और भी ज़्यादा डिटेल है तो ये आप इनकी टेलीग्राम की चैनल है वहाँ से ले सकते हो। तो ज़बरदस्त प्रोजेक्ट है ये, जब से शुरू हुआ था तब से लगा था कि ये कुछ ना कुछ तो नया करके दिखाएंगे। तो इन्होंने जो RoadMap है वो भी ज़बरदस्त बना दिया है और साथ में टाइम स्टोपे टोकन है उसका बैकबोन फी कॉइन रहेगा। तो दोस्तों फी कॉइन के लिए जितने ज़्यादा नोड रन होगी उतना ही ज़्यादा वैल्यू हमको मिलेगा, टाइम टोकन का भी और फी कॉइन है उसका भी, ठीक है। और दूसरी बात कि इन्वेस्टमेंट, तो इन्वेस्टमेंट ज़्यादा होगा तो वैल्यू ज़्यादा मिलेगी, ये तो बिल्कुल जाहिर सी बात है। तो दोस्तों अगर आप नए हो इसमें ज्वाइन कर सको तो कर लेना, माइनिंग स्टार्ट कर सको तो कर लेना। और जो हमारे बहुत सारे दोस्त इसको माइनिंग कर रहे हैं जिनकी KYC नहीं हुई है, वो लोग ज़रूर से इसकी KYC को कर लेना। KYC के लिए जो कुछ भी कंडीशन है उसको ज़रूर से फुलफिल कर लेना, क्योंकि इसका लास्ट डेट है वो थर्टी फर्स्ट दिसंबर को ही रखा है। थर्टी फर्स्ट दिसंबर के बाद कोई भी यहाँ से KYC नहीं कर पाएगा, ठीक है, इस बात को याद रख लेना। दोस्तों ये टाइम स्टोपे की अपडेट थी, कैसे लगी कमेंट में ज़रूर से बताना और ऐसे ही मज़ेदार अपडेट्स के लिए चैनल के साथ बने रहना। तो चलिए मिलते हैं ऐसी एक और नई video में, तब तक के लिए keep mining and keep earning.